मुझे पता है कि करंटली जो है यूपीएसआई के जो भी कैंडिडेट्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा परेशान चल रहे हैं exam date को लेके, और यूट्यूब में ढेरों वीडियोस हैं इस टॉपिक के ऊपर। आप मेरे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। मैंने लास्ट जो वीडियो बनाई थी वो थी सुप्रीम कोर्ट के केस की अपडेट के बारे में। उसके बाद से मैंने यूपीएसआई के ऊपर कोई भी वीडियो नहीं बनाई। दस पंद्रह वीडियोस हो चुकी हैं मेरे चैनल पर। उस वीडियो के बाद से उसके बारे में मैंने यूपीएसआई के बारे में कोई भी बात नहीं किया है। अब आपको याद होगा कि मैंने कुछ दिन पहले एक वीडियो बनाई थी। सबसे पहले मैंने ये बताया था कि एमटीएस का यूपी और बिहार, मतलब कि आप मेन पॉइंट पे आइए वो यूपी है, उसका एग्ज़ाम 20 तारीख को हो रहा है। हालांकि जो पहले की जो डेट्स थी वो 5 से लेकर 20 अक्टूबर के बीच में थी, लेकिन अब उसे जो है विदाउट एनी नोटिस उसे पोस्टपोन कर दिया गया है, मतलब आप डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है दो नवंबर तक। इसे पोस्टपोन नहीं तो एक्सटेंड कर देंगे ज़्यादा सही रहेगा। तो इसके कारण मुझे चांसेस कम लगते हैं कि भाई बीस तारीख से आपका एग्ज़ाम हो पाए। अब इसमें जो है exam date के बारे में जो कैंडिडेट्स परेशान है उसमें गलती भर्ती बोर्ड की सबसे ज़्यादा है। ये बात सही है कि भर्ती बोर्ड ज़्यादा दिन पहले बताता नहीं है, लेकिन फिर भी एटलीस्ट जो है बीस दिन का पच्चीस दिन का इतना गैप तो बनता है कि आपको बता देना चाहिए कि भाई एग्ज़ाम का क्या चल रहा है। एटलीस्ट वन मंथ तो ठीक है, बट कुछ चीज़ों को तो आपको भी क्लियर कर देना चाहिए कि भाई हम एग्ज़ाम ले रहे हैं, या एक मंथ ही आप बता सकते हैं कि भाई टेंटेटिव ये मंथ हो सकता है एग्ज़ाम के लेके। अब यहाँ पे एक और नोटिस है जिसके बारे में मैं बात करूँगा और मुझे पता है कि, कि आप लोग काफ़ी ज़्यादा परेशान चल रहे हैं और इस वीडियो में काफ़ी ज़्यादा डिसलाइक आने वाले हैं। देखिए ये है बाईस तारीख का नोटिस, इसे आप आराम से पढ़ सकते हैं। बाकी सारी चीज़ें आप पढ़ के आराम से आ, याद हो चुकी होंगी कि क्या है इसमें क्या चीज़ें नहीं। एक एक लाइन मुझे लगता है कि जो भी यूपीएसआई का कैंडिडेट है उसे मूल विधि याद हो या ना हो, बट ये जो नोटिस है वो पूरा रट चुका होगा। अगर इस नोटिस के बारे में कोई भी क्वेश्चन आता है तो मुझे यकीन है कि सब उस क्वेश्चन को सही करके आएंगे। फिर उसके बाद है हाँ भाई बीस से लेकर चौदह के बीच में एग्ज़ाम होना है। अगर बीस से होना है तो आप नोटिस दे दीजिए। फिर उसके बाद पॉइंट नंबर टू पे आते हैं, जो कि मेन चीज़ है कि प्रश्नगत परीक्षा को यूपी के अपेक्षा शीघ्र एवं सुचारू रूप से संपन्न कराने हेतु नकलविहीन और स्वच्छतापूर्ण बनाना। यहाँ पे आप देखिए कि बोर्ड को तीन दिवस में उपलब्ध कराने की अपेक्षा की गई थी, लेकिन जो कि अभी प्रतीक्षित है, अभी तक जो है प्रतीक्षित है। रिसिप्ट आप देख लीजिएगा चौबीस नौ दो हज़ार इक्कीस, और इसको आप देख लीजिएगा कि अभी भी भाई प्रोसेस में ये चला है चौबीस नौ दो हज़ार इक्कीस। अब मुझे अब इसके चांसेस काफ़ी ज़्यादा कम लगते हैं कि भाई बीस तारीख को आपका एग्ज़ाम हो पाए। ये चीज़ मैं काफ़ी पहले से बोल रहा हूँ, लेकिन अब मुझे इसके चांसेस और ज़्यादा कम लगते हैं कि भाई बीस से आपका एग्ज़ाम हो पाए। हालांकि एक एडवाइस है कि तैयारी आप लोग करते रहिए, क्योंकि ये भर्ती बोर्ड है, यहाँ पे चीज़ें कुछ भी हो सकती हैं, इसलिए तैयारी आप लोग करते रहिए। अगर बीस के बाद नहीं सत्ताईस या एक नवंबर से भी आपका एग्ज़ाम हो रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा दस दिन आगे खिसक रहा है, या नवंबर के फर्स्ट वीक तक, इससे ज़्यादा और नहीं खिसकने वाला। तो तैयारी आप लोग अपना करते रहिए। comment सेक्शन खुला है, आप जो चाहें वो बोल सकते हैं। Have nice day, best of luck.